hello dosto, मेरे छोटे से यूट्यूब चैनल में आप सब लोगों का स्वागत है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास एक छोटा सा ख़राब बल्ब है, एलईडी जो घर में लगाया जाता है वो बल्ब है। उससे कैसे हम heater बनाने जा रहे हैं, ध्यान से देखिएगा, वीडियो ज़रा भी स्किप मत करिएगा, अगर आपने स्किप की तो आपको समझ में नहीं आएगी। यहाँ पे हमने बल्ब को खोल लिया है, छोटी सी लकड़ी ले ली, प्लेट टाइप में जो होती है। फिर जो बल्ब हमने खोला था, बल्ब के होल्डर का ऊपर का साइज ध्यान से देखिए, ये साइज हमने ले लिया। अभी इसको लकड़ी पर रख के पेंसिल से मार्क कर लेंगे। मार्क करने के बाद आपको एकदम सेम टू सेम होल करना है। होल इसलिए करना है कि ताकि जो ये है हमारी लकड़ी, ये जो लकड़ी है ये पूरी उसके साथ बैठ जाए। ठीक है, ध्यान से देखिए कैसे कर रहे हैं। थोड़ा सा रेगमाल से घिस लें ताकि गोलाई में अच्छे से आ जाए। ये देखिए हमने साइज नापा, करेक्ट हो गया। अभी आपको चार होल करने पड़ेंगे। लाइटर से गर्म करके होल कर लीजिए होल्डर में, ताकि ये लकड़ी जो है होल्डर के साथ स्क्रू के साथ हम टाइट करेंगे। वो भी आपको हम दिखा देंगे कैसे टाइट होंगे। चार कर लीजिए, पाँच कर लीजिए, छः कर लीजिए, वो आपके ऊपर डिपेंड है जितने आप कर सकते हैं। ये देख सकते हैं अब चार हमने कर लिया। ये हमने एक heater ले लिया, heater का एक साइड का सिंगल heater जो आता है, सिंगल heater की जो रॉड आती है उसका बनाते हैं। ये देख सकते हैं आप। ठीक है, ये हल्की सी परत ले ली, परत लेके सिलिकॉन से चिपका देंगे लकड़ी के ऊपर, ताकि जो है लकड़ी हमारी हीटनेस की वजह से चले ना। ओके, चिपकाने के बाद इसको बराबर से गोलाई से चारों तरफ से हाथ हाथ से तोड़ सकते हैं, हाथ से तोड़ लीजिए, वरना अगर काट सकते हैं तो काट लीजिए, जैसे आप सब लोगों को बेस्ट लगे। अभी ये देखिए यहाँ पे हमने ब्लेड से मार्क किया, मार्क करने के बाद वहाँ की परत हटा दी जहाँ पे हमारा heater आएगा। ठीक है, ये देखिए एक ये पॉइंट हो गया, एक पॉइंट और बनाना है हमें, दो पॉइंट बनाने हैं। एक पॉइंट बन गया अपना, ये दो पॉइंट हो गए। एक तरफ हमारी heater की रॉड लगा के स्क्रू अपने पास है ही, इसमें टाइट कर दीजिए। टाइट टाइट करने के बाद एक स्टील की वायर ले लीजिए, और नॉर्मल दुकान पे मिल जाएगी चार पाँच रुपए की इतनी बड़ी वायर। वैसे तो दुकान पे पैसे भी नहीं लेंगे। नोक प्लास से हल्की सी टेढ़ी कर लीजिए ताकि नेट बोल्ट लगाते हुए अच्छे से आपको बन जाए। और एक तरफ टेढ़ा करके दूसरी तरफ heater में पंच करना है आपको।
पंच करना अपन कर दीजिए, स्क्रू से टाइट भी हो जाएगी, उसी स्क्रू से, स्क्रू से टाइट कर दिए आराम से। आराम से देखिएगा, वीडियो स्किप मत करिएगा मेरे दोस्त। काट के ये हमारी रॉड हो गई तैयार, ठीक है। अभी और देखिए, अब इसके हम कनेक्शन करेंगे। दो वायर ले लिए छोटे से, कनेक्शन करने जा रहे हैं, ठीक है। कॉपर की वायर हो भाई, स्टील की वायर, एल्युमिनियम की वायर मत यूज करना। दोनों वायरों को अच्छे से टाइट करना है। टाइट करके फिर एक आपको जाली लेनी है, मोटी थोड़ी जाली लेनी है, जैसे अपने यहाँ जाली मिल जाती है चूहा, जिसमें जे समथिंग जैसे जिस चूहा पकड़ने वाली जैसे जाली होती है, सेम उसी कैटेगरी की जाली ले लीजिए आप। एक एमसील का पैकेट ले लीजिए ऊपर से एमसील चिपकाने के लिए, या एमसील चिपका दीजिए। आपके पास टैप उसमें मारते नहीं बनेगा, इसलिए हमने एमसील यूज की है। एमसील चिपका दीजिए, एमसील थोड़ी देर बाद पक्की हो जाएगी। होल्डर हमने ले लिया था आपके सामने, चार हमने होल कर ही दिए थे, ठीक है। अब इसको आराम से इसमें से तार निकाल लीजिए। तार निकल गए आपके, जाली लग गई आपकी सेफ्टी के लिए। अभी चारों स्क्रू टाइट हो जाएंगे। चार स्क्रू छोटे से वार्सल से आप बना भी सकते हैं किसी चीज़ से काट के। टाइट कर दिए हमने सारे स्क्रू। फ्रंट पे भी आपको लगाना है ताकि सामने से कोई चीज़ टकराए ना। अच्छा, टकराएगी फिर टच होगा तो दिक्कत हो जाएगी। यहाँ पे आप छोटा सा कोई तार यूज कर लीजिए या ऐसे पंच कर देंगे तब भी रुक जाएगा, उससे कोई दिक्कत नहीं। ये अपने सामने के फ्रंट की जाली है। फ्रंट की जाली आराम से बैठा दीजिए, नोक प्लास से मोड़ दीजिए। मोड़ने के बाद अच्छे से मोड़ना है आपको, ज़रा सा भी खुला ना रहे, कीड़ा वीड़ा कोई ना जाए, ठीक है। मोड़ने के बाद ये हमने ये कंप्लीट हो गया हमारा heater. अब इसके कनेक्शन करने हैं, ठीक है। ये दो तार छीलो आराम से, छील के कैया ले लो, कैया से दोनों के हल्का हल्का सा माल लगा के और होल्डर में हल्का सा नो, हल्का सा छेद करके यहाँ पे ओके कर दो, पक्का कर दो। पक्का करने के बाद फेविक्विक डाल के चिपका दो होल्डर को अच्छे से, मजबूत से चिपकाना एकदम। चिपका दिया, हमारा ये heater हो गया तैयार, ठीक है भाई। अभी इसको लगाते हैं होल्डर में। ये देखिए होल्डर है, आराम से लगाते हैं होल्डर में। बहुत आसान है यार घर पे बनाना।
होल्डर पे लग गया। ठीक है, अभी आप टेम्परेचर मीटर से देखिए, अभी बाईस है, बाईस डिग्री टेम्परेचर है। अभी हमने सेंसर लगा दिया अंदर और स्विच ऑन कर दिया। ठीक है, अभी देखिए आप टेम्परेचर ध्यान से देखिए, थर्टी वन, थर्टी फोर, ऐसे ही टेम्परेचर बढ़ता चला जाएगा। जितनी इसकी हीटनेस बढ़ेगी उतना ही इसका टेम्परेचर बढ़ता चला जाएगा। ठीक है दोस्तों, प्लीज़ दोस्तों अगर ये वीडियो मेरी आप सब लोगों को पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। आराम से अपने घर पे आप ये बना सकते हैं room heater, ठंडी में बहुत आराम से बना सकते हैं room heater कम से कम बजट में। लाइट का भी, लाइट का भी बिल इतना नहीं आता, मैक्सिमम ये समझ लीजिए जीरो के बराबर ही। आप देखिए sense seventy two degrees, seventy six degrees. ठीक है दोस्तों, एट्टी डिग्रीज। तो प्लीज़ यार मेरे चैनल को लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, सपोर्ट कर दो अपने भाई को। Okay my friends.